चालू करने वाले हैं नया लेक्चर अपना इंडस वैली सिविलाइजेशन पे। अब तक के चार लेक्चर्स हम देख चुके हैं। पहले में हमने History के बारे में बताया था, दूसरे में भी History के एम करे थे, तीसरे लेक्चर में स्टोन एज पे था, फोर्थ लेक्चर भी स्टोन एज को था और स्टोन एज को कंप्लीट करा। और आज आए हैं हम इंडस वैली सिविलाइजेशन के ऊपर। पहले एमसीक्यू करने से पहले कुछ इस सिविलाइजेशन के बारे में जान लेते हैं यार, तो जान लेंगे तो चीज़ें अच्छी रहेंगी हमारे लिए। तो इंडस वैली सिविलाइजेशन की अगर मैं बात करूँ तो ये कब से कब तक का टाइम पीरियड था? ये सत्ताईस सौ बीसी से <clears throat> अट्ठारह सौ बीसी तक का टाइम पीरियड था। अब भाई एक डाउट ये भी होगा कि इतना बड़ा सिविलाइजेशन एकदम कैसे आ गया था। मैं वीडियो में बता चुका हूँ, लेकिन एक और बार बता देंगे। ये प्रोटो History टाइम पीरियड से बिलोंग करता था। कौन से से? प्रोटो History से, ठीक है। प्रोटो History मतलब ये वो टाइम पीरियड था जब उन्हें लिखना हिकना कुछ नहीं आता था, बट उन्हें पिक्टोरियल नॉलेज थी। तो इस टाइम पीरियड से ये बिलोंग करता था। और ये फर्स्ट फेज था अर्बनाइजेशन का। इसमें जो लोग पहले नोमैटिक लाइफ में थे वो अब सेटल्ड लाइफ में जा रहे थे। इस टाइप का ये सिविलाइजेशन था। तो आइए अब इसके बारे में बात करते हैं कि ये सिविलाइजेशन एकदम से आया कैसे। तो भाई अब बात करते हैं कि जब एक स्टोरी है 1850 के टाइम में, कब के टाइम में? 1850 के टाइम में जो ब्रिटिशर्स थे वो खुदाई कर रहे थे। किसके लिए खुदाई कर रहे थे? इंडियन रेलवे के लिए। कहाँ पे, कौन से रीजन में? पाकिस्तान के लाहौर प्रोविंस में। वहाँ पे खुदाई कर रहे थे रेलवे के लिए। तो बट रेलवे की खुदाई करते करते जब एग्जीबिशन हो रहा था तो उन्होंने उन्हें ईंटें मिलना चालू हुई ज़मीन के नीचे जब वो खुदाई कर रहे थे। बट उस टाइम तो उन्होंने वो जो पकी हुई ईंटें थी उन्हें इग्नोर करा। उन्होंने सोचा ये ऐसी ही कि जो ये है ये एक प्रोविनेंस था उससे बिलोंग कर रही होंगी, बट ऐसा नहीं था। उन्होंने उन्हें लगा कि ये मौर्यन एम्पायर के रेमिनेंट से बिलोंग कर रहा होगा, बट ऐसा नहीं था। कुछ टाइम बाद और उस टाइम उन्होंने वो ईंटों से रेलवे में भी हेल्प करी और अपने घर में भी हेल्प करी। बट कुछ टाइम बाद जब हड़प्पा में सिविलाइजेशन स्टार्ट हुआ, डी आर साहनी ने उन ईंटों से बताया कि ये एक famous civilization Indus valley civilization का एक पार्ट है जो कि हमें मिल गया है। और डी आर साहनी ने डिस्कवर करी एक हड़प्पन साइट जिसका नाम था हड़प्पा, ठीक है। तब से ये सिविलाइजेशन स्टार्ट हुआ। और कई सिविलाइजेशन हुए थे। एक इंपॉर्टेंट सिविलाइजेशन इंडस वैली तो था ही था ही, इसके साथ एक टिग्रिस भी था जो कि मेसोपोटामियन सिविलाइजेशन था। कौन सी नदी के किनारे? टिग्रिस के वहाँ पे। और नाइल के वहाँ पे भी हुआ था। कौन सा सिविलाइजेशन? इजिप्टियन सिविलाइजेशन। और वांगहू नदी के किनारे भी हुआ था। कौन सा सिविलाइजेशन? चाइनीज सिविलाइजेशन, ठीक है। तो इतना पढ़ लिया, अब चालू करते हैं इसके बारे में, एमसीक्यूज को डिस्कस करते हैं अब। तो पहला एमसीक्यू देखो क्या है भाई।
अगर आपने वीडियो वगैरह देखी होगी तो आप सारे आंसर करेक्ट कर लोगे, मुझे पता है। अब पहला क्वेश्चन देखते हैं। Which among the following statement do not entails. Entails का मतलब क्या है? एंटेल्स का मतलब होता है टू मेक समथिंग नेसेसरी, ठीक है, टू मेक समथिंग नेसेसरी। कि जो हड़प्पन कल्चर है, ये civilization, people were living a more advance life, ये तो भाई पता चल गया होगा कि पहले नोमैडिक लाइफ में रहते थे लोग, अब मोर एडवांस लाइफ में रह रहे थे। The cities were well planned and great care was taken to look after them. हाँ ये भी बताया भाई कि जो सिटीज़ थी ये अच्छे से प्लान थी, वेल प्लान थी, डिवाइड थी, किसमें, सिटाडल्स में भी डिवाइडेड था सिटी, टाउन प्लानिंग बहुत अच्छी थी, रोड पैटर्न बहुत ग्रिड पैटर्न था, 90 डिग्री पे रोड डिवाइडेड थी, ड्रेनेज सिस्टम भी बहुत अच्छा था। The Harappan people knew how to write and their language was written in picture like signs called pictograph. ये भी सही है भाई, लिखना तो आता नहीं था बट ड्राइंग अच्छी थी, पिक्टोग्राफ फॉर्म में बताते थे कि हम ये कहना चाह रहे हैं। The Harappan culture was spread over Sindh, Balochistan, Punjab, Haryana, western Uttar Pradesh, Jammu. ये गलत है भाई, ठीक है, तो ये एंटेल्स डील नहीं कर रहा क्योंकि जो कल्चर नहीं था वो, यहाँ पे बात हो रही है हमारे सिविलाइजेशन की, ठीक है, तो ये वाला आंसर गलत है, इसका आंसर ये हो जाएगा करेक्ट, ये एंटेल्स नहीं कर रहा, ठीक है, कौन सा आंसर करेक्ट होगा इसका, ये वाला। अब देखो, with reference to pre Harappan culture which of the following statement is the correct. Pre Harappan culture के मुताबिक बताना है कि कौन सा स्टेटमेंट हमारा करेक्ट है। The central zone of pre Harappan culture was located in Sindh, ये सही है भाई, सिंध में ही लोकेटेड था। और यहाँ से हमारी भाई बहुत सारी साइट्स फाउंड हुई हैं, 52 साइट्स और जो थी वो डिस्कवर हुई हैं यहाँ से, ठीक है, कितनी, 52 sites. It is older yet more developed than Chalcolithic culture, ये भी सही है भाई। तो इसका आंसर अपना कहाँ पे आ जाएगा, बोथ ए एंड बी, ये हो गया अपना ये। अगला क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। Consider the following statement with reference to the discovery of Indus valley civilization. अब इंडस वैली सिविलाइजेशन की डिस्कवरी के लिए कुछ ऑप्शंस दिए हैं, उनमें से बताना है कि कौन सा सही है। There were several archaeological cultures in Punjab and Sindh region prior to mature Harappan culture, सही है। It is originated in north eastern part of Indian subcontinent, भाई ये गलत है, ये ओरिजिनेट हुआ था दूसरे एरिया में, बट यहाँ पे गलत दे दिया है। कहाँ पे ओरिजिनेट हुआ था वो? वो हुआ था, अपीयर हुआ था नॉर्थ वेस्टर्न पार्ट में, ठीक है, ये इनकरेक्ट है। और नॉर्थ वेस्टर्न में हुआ था, ईस्टर्न में नहीं हुआ था। The civilization was first discover in 1921, ठीक हो गया, पहली बार डिस्कवर हुआ था 1921 में ही। और कहाँ पे डिस्कवर हुआ था? हड़प्पा में। और किसने करा था? डी आर साहनी ने, हड़प्पा में, ठीक है। और किसने करा था? डी आर साहनी ने।
डी आर लिख दे रहा हूँ, समझ जाना, डी आर एस लिख दे रहा हूँ, बोल तो रही हूँ, आवाज़ तो आई रही होगी। तो ये वाला मेरा गलत है। अब देखना है, इसने पूछा है कौन सा सही है, तो ए और सी सही है हमारा। The first archaeological who exhibited Harappa but could not recognise, वो जब रेलवे का कंस्ट्रक्शन चल रहा था ना, तो जिसने देखा था, कौन से ब्रिटिशर्स ने देखा था, बट उसको आइडिया नहीं था कि ये क्या है, वो तो बाद में डी आर साहनी ने डिस्कवर करा। तो उसका नाम क्या था, वो थे ए कनिंघम। इन्होंने ही देखा था कि डिस्कवर कर लिया था इन्होंने, बट इनके इन्होंने इग्नोर कर दिया था उस टाइम पे, क्योंकि उस टाइम पे किसी को पता नहीं था। तो इनके बारे में जान लेते हैं, ये थे कौन। ये पहले डायरेक्टर जनरल थे किसके, ये पहले डायरेक्टर जनरल थे एएसआई के, आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के, ठीक है। और इन्हें फादर ऑफ इंडियन आर्कियोलॉजी भी कहा जाता है। क्या? फादर ऑफ इंडियन आर्कियोलॉजी। अब दूसरे पे बढ़ते हैं, सर जॉन मार्शल, इनके बारे में तो पता ही होगा यार आपको, ये भी जो थे डायरेक्टर जनरल थे, ठीक है। डायरेक्टर जनरल किसके थे? एएसआई के ही, आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया। कौन से टाइम पीरियड से कौन से टाइम पीरियड तक रहे थे, बहुत बता चुका हूँ इनके बारे में। तो ये रहे थे 1902 से 28 तक के, 1902 से 28 तक के। और मोर्टिमर व्हीलर, ये ब्रिटिश आर्कियोलॉजिकल भी थे और आर्मी में भी थे, ब्रिटिश आर्मी में। और जॉर्ज एफडेल्स, ये कौन थे? ये एक आर्कियोलॉजिकल थे जिन्होंने रिसर्च करा था, किस पे रिसर्च करा था? इंडस रिवर वैली सिविलाइजेशन के ऊपर, इंडस रिवर वैली सिविलाइजेशन के ऊपर। इसका करेक्ट आंसर कौन सा है? ये वाला, ए कनिंघम, बट ये बता नहीं पाए थे। Mohenjodaro is situated in which of the following region? Mohenjodaro situated है कहाँ पे located? Sindh province and Pakistan. With reference to Dholavira. Dholavira भाई सेकंड लार्जेस्ट हड़प्पन साइट है। पहली कौन सी थी? पहली साइट थी राखीगिरी, राखीगढ़, और उसके बाद जो दूसरी साइट आती है सेकंड लार्जेस्ट इंडस सिविलाइजेशन की साइट, वो है धोलावीरा। इसका इंपॉर्टेंस तो होगी ही फिर। It is located in Sindh province of Pakistan. क्या यहाँ पे लोकेटेड है? नहीं भाई, ये यहाँ पे लोकेटेड नहीं है। ये कहाँ पे लोकेटेड है? गुजरात में। गुजरात में, गुजरात में कहाँ पे? कच्छ में, ठीक है। तो ये तो गलत हो गया। It was divided into three parts and show all the three phases of, सही है, ये तीन पार्ट्स में डिवाइडेड थी। कौन कौन से में थी ये? ये था फोर्ट में, फोर्ट में था, सेंट्रल टाउन में था और लोअर टाउन में था, ठीक है। At highly advanced, highly advanced water management, सही है, वाटर मैनेजमेंट सिस्टम के लिए ये फेमस था। कौन सा करेक्ट है? बीसी करेक्ट है हमारा।
अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। Consider the following statement with reference to the cities of Harappan civilization. Surkotada was the coastal city characteristics में, ये सही है भाई, सही है, पहला सही है। In Mohenjodaro the largest building is great bath, ये गलत है, पहला सही है, ये गलत है। लार्जेस्ट बिल्डिंग ग्रेनरी थी भाई, ठीक है, क्या थी? Granary, G R A N A R Y, granary. अब जो ग्रेनरी है उसकी हाइट वगैरह कितनी थी यार? ग्रेनरी की हाइट यार याद फिफ्टी थ्री पॉइंट कुछ था, अच्छे से याद नहीं है मुझे, एग्जैक्ट याद नहीं है। फिफ्टी थ्री था, हाँ कुछ ऐसे ही था। नहीं, इसकी जो हाइट थी, ग्रेनरी था, उसकी हाइट थी forty five point seven one, ठीक है, जो हाइट थी उसकी वो थी forty five point seven one. तो अपना बी तो गलत हो गया और ए सही है, तो ए सही है। Which among the following Harappan sites are located in India? कौन कौन सी साइट लोकेट है इंडिया में? लोथल इंडिया में है भाई, नहीं ये नहीं है। ये हड़प्पा कहाँ पे है भाई? हड़प्पा की बात करी जाए तो ये पंजाब रीजन में, पाकिस्तान में है। कालीबंगन इंडिया में है। लोथल कहाँ पे है? लोथल गुजरात में है। कालीबंगन राजस्थान में अपनी। मोहनजोदारो भी भाई ये तो बता चुका हूँ मैं, ये भी पाकिस्तान में है। कोट डिजी भाई ये भी पाकिस्तान में है। अब कौन सा सही है इसमें से देखो भाई, ए और सी, ये रहा। The later Harappan phase was found in, later Harappan phase कहाँ पे फाउंड हुआ भाई? जो अपना लेटर हड़प्पन फेस था तो अपना फाउंड हुआ सुरकोटदा में, ठीक है। हाँ नहीं, लेटर हड़प्पन फेस यहाँ पे तो मैच्योर फेस फाउंड हुआ था, तो ये तो गलत हो गया। रंग रंगपुर में फाउंड हुआ था, रोजड़ी में फाउंड हुआ था, राखीगढ़ में ही फाउंड हुआ था। ए सी डी कहीं देख रहा, ए सी डी ये रहा सही। अब रंगूर कहाँ पे है भाई, इसकी बात करी जाए तो ये गुजरात में है। सुरकोटदा कहाँ पे है भाई, ये भी गुजरात में है। ये रोजड़ी कहाँ पे है भाई, ये भी गुजरात में है। और ये राखीगढ़ कहाँ है भाई, ये गुजरात में नहीं है, ये हरियाणा में है, ठीक है। With reference to the Indus Valley Civilization, consider the following statements. The Harappan culture extended from Jammu in the north to Narmada in the south and from Makran coast of Balochistan in the west. ये सही है। The spread of Harappan civilization was eastwards and southwards from the, दोनों सही हैं, ठीक है, दोनों सही हैं ये, इसका आंसर हो गया both A and B. The Indus Valley Civilization which was placed on the bank of, कौन से बैंक ऑफ रिवर में था? गंगा को छोड़ के सारे सही होंगे। सिंध में भी था भाई। अब सिंध की बात करी जाए तो सिंध में कहाँ कहाँ पे था? सिंध में जो था चौहंदारो और मोहनजोदारो के वहाँ पे था, ठीक है। सिंध नदी वही होगी, इंडस नदी, चौहंदारो एंड मोहनजोदारो। और चेनाब में कहाँ पे था? चेनाब की बात करी जाए तो जम्मू एंड कश्मीर की साइड चेनाब ही थी, ठीक है। जम्मू एंड कश्मीर की साइड जो थी मेरी वो चेनाब नदी थी। अब झेलम की बात करी जाए तो झेलम कहाँ पे थी? झेलम थी कालीबंगन और लोथल एरिया में, ठीक है। कालीबंगन और लोथल एरिया में झेलम थी मेरी।
नहीं, कालीबंगन और लोथल एरिया में तो भोगवा रिवर थी, मतलब सरस्वती रिवर थी। झेलम कहाँ पे थी? झेलम भी मेरी जम्मू कश्मीर और पंजाब की साइड में ही थी, ठीक है, झेलम भी पंजाब और जम्मू कश्मीर की साइड में ही थी। और गंगा का तो भाई जिक्र आजकल होता है, पहले कहाँ था, हिस्टोरिकल नदी में थी बट उस टाइम पे नहीं पता था। तो ए बी सी सही हो गया। Which among the following statements is not true with respect to town planning of Harappan? The Harappan cities was divided into two or more parts, सही है, सिटाडल्स में डिवाइडेड थी। The part to the east of city was smaller and represented citadel, ये गलत है। जो पार्ट जो ईस्ट में था भाई वो लार्जर था, ठीक है, क्या था? लार्जर था, लार्जर था बट लोअर था। और जो वेस्ट में था वो स्मॉलर था बट लार्जर था, ठीक है, स्मॉलर और हाइयर था। The part to the east of city was larger and सही हो गया, ये अभी यही बताया, लार्जर था और लोअर था उसमें। The part to the west was smaller but higher, यही बताया, देखो स्मॉलर और हाइयर। तो which among the following with respect to the town, कौन सा सही नहीं है भाई, ये गलत है, वी वाला, इसका आंसर ये हो जाएगा। The archaeological evidence of granary had been executed from which of the following Harappan site? कौन सी हड़प्पन साइट से जो वो था ग्रेनरी उसके बारे में पता लगा? कालीबंगन में भी, मोहनजोदारो में था ही था ही, हड़प्पा में था ही था ही, कालीबंगन में था ही था ही, तो इसका आंसर क्या हो गया? All of these. Which among the following is incorrect in context of great bath at Mohenjodaro? The great bath is a special tank that was linked with, सही है। The great bath was made from water tight with the use of nature, सही है। The, there were steps leading down to great bath from two sides, सही है। Water was probably brought in from river and drained, ये गलत है भाई, रिवर से नहीं आता था, वेल से आता था, ठीक है। तो ये इसका आंसर ये हो जाएगा मेरा सही, कौन सा हो जाएगा? ये वाला, ये इसका उसने पूछा है ना इनकरेक्ट कौन सा है। Consider the following statement with reference to the Indus Valley Civilization. The house in the Harappan culture was arranged in a grid pattern, भाई सही है ये वाला। The roads cut across one another, ये भी सही है। The lower town made up of brick houses which were in, ये गलत है भाई। जो, अ, रूलिंग क्लास थी वो या तो सिटाडल्स में रहती थी या तो एक्रोपोलिस में रहती थी, एक्रोपोलिस में, एक्रोपोलिस में, A C R O P O L I S, तो ए भी सही है, इज अ करेक्ट, ए भी करेक्ट है। अब देखो, consider the following statement with reference to the town planning and structure of the Indus Valley Civilization. The largest granary is found in Mohenjodaro, which में ये सही है भाई, 45.71 सही है, हाँ ठीक है सही है, 45.71 ही था शायद, हाँ हाँ यही है, 45.71, ठीक हो गया। The combined floor spaces of a 1200, ये गलत है, 838 स्क्वायर फीट स्क्वायर मीटर था, 838।
तो ये तो गलत हो गया, ये सही है। The circular brick platform to the south of granaries सही है, तो इज़ अ इनकरेक्ट। इनकरेक्ट कौन सा है? बी वाला इनकरेक्ट है बस भाई। With reference to citadel, consider the following statement which are correct. The citadel was located in the west to the city which was smaller and higher. क्या है? हाँ ये सही है। The citadel had a distinctive structure called warehouse, सही है। The great bath also located in the citadel, सही है। तीनों सही हैं भाई। The burnt bricks were used in construction of building in which of the following civilization? Harappa civilization में थी, इजिप्ट में नहीं थी, ड्राइड ब्रिक्स थी इजिप्ट में, मेसोपोटामिया में थी, हर जगह नहीं थी बट कहीं कहीं थी। तो इसका आ गया A C. Consider the following statement with reference to the drainage pattern of Harappan city. Drainage तो बहुत बढ़िया था भाई। Most of the houses big और स्मॉल हैड इट्स ओन, ठीक है। Water flowed from the house to streets which did not have drains, ये गलत है। The remains of streets and drain also सही है। इसका ए सी आ गया, ए सी। अच्छा इनकरेक्ट पूछा है, बी इनकरेक्ट है, बी हो गया। Consider the following statement. Rojdi Gujarat में सही है, बनावली हरियाणा में ही है, रंगपुर कहाँ पे है? रंगपुर कहाँ पे है भाई? रंगपुर मेरी राजस्थान में ही, रंगपुर मेरी कहाँ पे थी यार? रंगपुर राजस्थान में नहीं, गुजरात में है, ये गलत हो गया। आलमगढ़ ये यूपी में है, सही है। तो कौन सा सही है भाई? यहाँ पे देखो कौन सा सही है। मैच करेक्टली कौन कौन से हैं? One two four match correctly हैं और एक जो रंगपुर है वो गुजरात में, ये इनकरेक्टली मैच है। तो यार यहाँ पे एंड करते हैं इस लेक्चर को। इसके मैं साठ से सत्तर एम सी क्यूज़ तो करेंगे ही करेंगे, बीस आज कर लिए, नेक्स्ट वीडियो में देखते हैं कितने लाते हैं। और स्टोन एज में पूरी कवर करा चुका हूँ, सारे एम सी क्यूज़ करवा चुका हूँ उसके, वो चैप्टर का पूरा एक्सप्लेनेशन हो चुका है, इंडस वैली चैप्टर का भी पूरा एक्सप्लेनेशन हो चुका है। अब हम इसके एम सी क्यू प्रैक्टिस कर रहे हैं। मैं आशा करता हूँ कि आप सबके सारे सही गए होंगे, इनमें से कोई कोई में डाउट हुआ होगा वो क्लियर हो गया होगा, वीडियो में एक्सप्लेन कराया पूरा मैंने अच्छे से, क्यों क्या हुआ कहाँ पे क्या था। तो यार इसी तरीके से बने रहिए हमारे साथ और मिलके करते हैं UPSC को क्वालिफाई। ठीक है गाइस, बाय।